क्या बढ़ा हुआ वजन आपको भी परेशान कर रहा है आप भी कोशिश कर रहे हैं कि वजन किसी तरीके से घट जाए और वो घटने का नाम नहीं ले रहा है परेशान हो चुके हैं तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा जूस की रेसिपी शेयर करने वाले हूं जिसको अगर पिय जाता है तो वजन बहुत जल्दी कंट्रोल में आ जाता है इसमें कोई फास्टिंग की जरूट नहीं है कोई डाइटिंग की जरूट नहीं है बस यह जूस आपने पीना है और वजन ठीक हो जाएगा तो हेलो फ्रेंड्स वैलकम तो आर चैनल लेट्स नर्चर आर मैंड्स यह जूस बहुत ज़्यादा टेस्टी है इसलिए पर आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे वीडियो को लाइक करें अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचनी शुरू हो जाएं तो यह जूस बनाने के लिए हमने कुछ सबजियां लिए हैं जैसे हमने एक कटा हुआ गाजर लिया एक कटा हुआ खीरा लिया है दो डेट यानि चुहारे लिये हैं खजूर लिये हैं दो एक नीबू साबत लिया है जो छोटे साइज का है थोड़ी सी हमने काली म अच्छे से दोने के बाद काट लिया और टुकडे कर लिये अब एक blender में डालके इनको blend करेंगे पहले हम थोड़ा पानी डालके इसको blend करना शुरू करेंगे अगर मैं बात करूं कि इसमें ऐसा है क्या जो आपके वेट को कम करने में मदद करेगा तो ये एक बहुत ही low calorie juice बन तो हमने जब हाफ ब्लेंड उसको कर लिया है उसके बाद इस तरीके से चील के और काटके नीबू भी उसी में डाल देंगे जूस नहीं डालना है नीबू डालना है पूरा लेकिन हाँ नीबू के बीज जरू निकाल देना अधरवाइस आपका जूस थोड़ा करवा हो जाएगा तो काटके बीज निकाल देंगे और नीबू इसमें डाल देंगे साथ में हम जो दो डेट्स हैं उनकी गुटली निकालके वो भी डालेंगे जो हमने मिंट लिया है उसको भी हम डाल देंगे काटके और एक बार फिर से ब्लैंड करेंगे सिनेमन भी हम अभी डाल देंगे इसके साथ ही साथ ये जितनी भी चीज़े हैं सारी नैशरली आपके वेट को कम करने में बहुत मदद करेंगी नैशरल तरीके से बाड़ी को हाइडरेट रखेंगी बाड़ी को पूरा निूट्रिशन देंगी क्योंकि इसमें फाइबर बहुत जादा है लेकिन कैलरी बहुत कम है तो वेट को बिल्कुल नहीं बढ़ने देंगी ये इस तरीक से हमने इसको ब्लैंड कर लिया अब थोड़ा पानी और मिलाएंगे शुरू में पानी जादा नहीं मिलाना नहीं तो ये चीज़ें ठीक से पिस्ती नहीं है तो आप आपनी मिला दिया जितना आपको ठीक चाहिए उतना आप रख लेंगे और एक बार फिर से ब्लैंड करके उसको अपने ग्लास में डालेंगे आपका जूस बनके तयार हो गया है इसमीं जितने भी नीट्रियंट्स हैं वो डेन्स फूम में है गाजर में जैसे विटाइमिन इसे बहुत सारे गाजर तो इस तरीके से सारे विटाइमिस तो आपको मिल रहे हैं लेकिन क्यालरी कम होने के कारण वजन भी कम रहेगा वजन बढ़ेगा नहीं आपने इसको बिना चाने एज इस पीना है और बस यह बनने के बाद थोड़ी सी इसमें ब्लैक पैपर आप डाल दें जो टेस्ट भी बढ़ाएंगी और इसके न्यूट्रियंट्स की पावर को भी बढ़ाएंगी वह हजम करने में भी आसान होंगी बस इसे पीएं एक ग्लास यह जूस पीने के बाद आपको दुपैर तक और भूख नहीं लगेगी तो एक्सेस जो एमटी कैलरी जाती है वो आप नहीं खाएंगे चैटर पटर जो स्नेक्स होते हो नहीं खाएंगे और आप ख्याल दी रहेंगे इस तरीके से इसे बनाईए पी के देखिए आपको वि इसे बने रहें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू